नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था दूसरा एपिसोड लेकर भी हम हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, तजिंदर कौर के बारे में अपडेट बताने के लिए इस वीडियो को लेकर हम आपके सामने हाजिर हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, तजिंदर कौर ने जैसा कि बहुत ही मजेदार गेम खेला, amitabh bachchan के साथ उन्होंने खूब मस्ती की और उन्होंने गेम की शुरुआत सुपर संदूक राउंड से की। तजिंदर कौर ने इतिहास रच दिया। उन्होंने सभी दस सवालों के सही जवाब दिए और एक लाख रुपए जीत लिए और वह अपनी ऑडियंस पोल लाइफलाइन को दोबारा से पुनर्जीवित कर लेती हैं। इसके बाद बिग बी यानी amitabh bachchan ने उन्हें बताया कि उन्होंने वादा किया था कि जो कोई भी सभी दस सवालों का सही जवाब देगा, यानी सुपर संदूक के दस सवालों के सही जवाब दे देगा, उस कंटेस्टेंट को वो खाने पर ले जाएंगे। ये सुनकर तजिंदर कौर बहुत खुश हो जाती हैं और इसके बाद बॉलीवुड के महानायक amitabh bachchan ने बताया कि वो डिनर के लिए बाहर जाएंगे और वे अकेले जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये काफी दिलचस्प बातें KBC के सेट पर हुई, जब दर्शकों ने ये बातें सुन करके बहुत बहुत एंजॉय किया। दरअसल amitabh bachchan ने एक कंटेस्टेंट के साथ वादा किया था कि अगर यहाँ पर कोई कंटेस्टेंट सभी दस सवालों के जवाब सही सही दे देता है तो वो उसके साथ डिनर पर जाएंगे। और amitabh bachchan ने अपने पुराने वादे को याद करते हुए, दोहराते हुए तजिंदर कौर के साथ सभी दस सवाल देने के बाद उन्होंने वादा किया कि उनके साथ डेट पर जाएंगे, यानी कि डिनर पर जाएंगे। तजिंदर कौर ने amitabh bachchan के साथ कई ऐसी बातें की जो दिल को बेहद छू लेने वाली बातें हैं। उन्होंने अपने पति के बारे में कुछ ऐसी बातें भी बताई जो आपके भी दिल को छू जाएगी। उन्होंने अपने पति के बारे में बताया कि उन्हें फिल्में देखने या गाने सुनने में कोई दिलचस्पी नहीं है। वो बताती हैं कि शादी शादी के समय उनके पति के पास घर पर रेडियो नहीं था और उन्होंने एक रेडियो ले लिया क्योंकि उन्हें गाना सुनना बहुत पसंद है। amitabh bachchan जब गेम शुरू किया तो उन्होंने छह लाख चालीस हजार रुपए के लिए तजिंदर कौर से सवाल पूछा। अर्थशास्त्री जिम ओ नील ने दो हज़ार एक में तेजी से बढ़ते देशों के समूह को संदर्भित करने के लिए कौन सा शब्द गढ़ा था? और किसी भी लाइफलाइन का इस्तेमाल किए बिना तजिंदर कौर ने ऑप्शन डी को बताया, जो कि बिल्कुल सही जवाब था। इसके बाद amitabh bachchan ने इनकी नॉलेज की तारीफ भी की। लेकिन जब तजिंदर कौर से एक करोड़ रुपए का सवाल पूछा गया तब उन्होंने अपने दो लाइफलाइन का इस्तेमाल किया, लेकिन वो सही जवाब तक नहीं पहुंच पाई और इस वजह से उन्होंने गेम को क्विट कर लेना ही बेहतर समझा। और इस तरह से तजिंदर कौर इस गेम से पचास लाख रुपए जीतकर घर लेकर गई। एक करोड़ रुपए का सवाल था, सुहैली वह नौका जिसमें रॉबिन नॉक्स जॉन्स्टन एकल जहाज से बिना रुके दुनिया का चक्कर लगाने वाले पहले व्यक्ति बने, किस शहर में बनाई गई थी? जवाब के बारे में कंफ्यूज होने की वजह से तजिंदर कौर ने ऑडियंस पोल और वीडियो कॉल अ फ्रेंड की मदद ली, लेकिन यहां से भी वो सही जवाब देने में नाकाम रहती हैं। और इसके बाद तजिंदर कौर ने गेम छोड़ने का फैसला किया। इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी यानी कि मुंबई था।
और इस तरह से तजिंदर कौर यहाँ से पचास लाख रुपए जीतने में कामयाब रहे। तजिंदर कौर और amitabh bachchan के बीच में काफी अच्छी बातें हुई, दिलचस्प बातें हुई और इंटरटेनिंग रहे ये शो बहुत ही, जिसे दर्शकों ने भी काफी अच्छा रिस्पॉन्स दिया। KBC में अब तक दो कंटेस्टेंट ऐसे आए हैं जिन्होंने एक करोड़ रुपए की इनाम राशि जीत ली है। सभी को उम्मीद थी कि तजिंदर कौर तीसरा कंटेस्टेंट ऐसे बन जाएंगी जो कि एक करोड़ रुपए जीत पाएंगी, लेकिन अफसोस का जवाब सही से नहीं दे पाई। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर करें। हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा।